एक दिन राज और आयशा एक लोकल ट्रेन में मिले। राज अपनी डेली रूटीन के हिसाब से एक सीट पर बैठा था, जब उसकी नज़र एक लड़की पर पड़ी जो खिड़की के पास खड़ी थी। आयशा एक किताब हाथ में लिए दुनिया से बेपरवाह थी, लेकिन उसकी आंखों में एक अजीब सी गहराई थी। राज ने सोचा, कुछ बात कर पाऊं, लेकिन हिम्मत नहीं हुई। जब ट्रेन थोड़ी रुकी, आयशा की किताब अचानक से उसके हाथ से गिर गई। राज तुरंत उठकर उसने वो किताब उठाई और ऐशा को दे दी। ये लो, राज ने हल्का सा मुस्कुराते हुए कहा। ऐशा भी एक हल्की सी मुस्कान के साथ thank you कहकर अपनी किताब ले ली। एक पल के लिए दोनों की आंखें मिली, जैसे वक्त थोड़ा रुक गया हो। ट्रेन के सफर में वो छोटी सी मुलाकात कुछ अलग थी। दोनों ने कुछ ज्यादा बातें नहीं की, बस एक दो बार नजर मिली और एक अजीब सी कनेक्शन महसूस हुआ। ट्रेन अपनी मंजिल पर पहुंचने वाली थी और आयशा ने अपने स्टेशन पर उतरने के लिए तैयारी की। राज के मन में एक अजीब सी कसक थी, क्या यह मुलाकात बस इतनी ही थी? आयशा जाने से पहले मुस्कुराई और हाथ हिलाकर बाय कहा। राज ने भी एक हल्की सी मुस्कान के साथ हाथ हिला दिया, लेकिन दिल में सोचा, काश हम फिर मिलते। वह ट्रेन से उतरी और भीड़ में खो गई। राज ने खिड़की से उसका जाने का मंजर देखा और अपने दिल में एक हल्का सा दर्द महसूस किया। यह सफर तो खत्म हो गया था, लेकिन उनकी कहानी बस वहीं रुक गई। न फोन नंबर का बदलाव, न किसी और मुलाकात का वादा। राज अक्सर उसी ट्रेन में सफर करता रहा। हर स्टेशन पर उसकी तलाश में नजर ढूंढती रही, लेकिन वो लड़की जो एक पल के लिए उसकी जिंदगी में आई थी, फिर कभी नजर नहीं आई थी। शायद यह एक उनका अधूरा प्यार था, एक सफर का हिस्सा जो कभी पूरा नहीं हो सका। मगर उन दोनों के दिल में वो एक छोटी सी मुलाकात हमेशा जिंदा रही, एक याद बनकर, एक मुस्कान के साथ। क्या लगता है आयशा और राज फिर मिलेंगे?